ऌभी हम लोगों ने वोट वहिसकार का फैसला लिया है। प्रशाशन होता इस हमींति हैं जो नहीं बड़ नहीं को फैसला शुच रहते हैं। लेकिन नहीं पर शुटंबना सिथी हूं छीन चूप siwa अधोर हैं। अगर निगम सुने के पड़ास बिल्कुल नहीं कर रहा है अगर हो गया काम तो ही बोट देंगे नहीं तो मैं बोट नहीं दूँगा क्योंकि अब घर में माता पिता जी लों कहां कहां पुरा महला घूम के तब तो जाके घर में पहुशते हैं तो नमस्कार दोस्तों मैं हुआ अरकिन साथ स्वागत करता हूं आप सबका धर्सक न्यूट 24 में बता दे कि इस वक्त हम प्रियाग राज के 96 अंतरगात 9 सेंट्रल जेल के समय अंबेड कर नगर में मावजूद हैं और बता दे कि लोग सभाद चुनाव 2024 की हल चल तो चली रही है ऐसे में प्रियाग राज के अगर बात की जाए तो आने वाली 25 माई को यहां का गलियों से होकर वोट मांगने के लिए जाएंगे क्या जब नेता जी गली कूछों में निकलते हैं तो क्या ऐसा लोकेशन उनको दिखाई हमें बुलाया गया बुलाने का क्या मक्षाँ है सबसे वड़ी समस्य हमारी ये और गाले का गंदा पानी हमारे घारों घुसरा है है जिस से हम लोगों जीना ढूभर हो गया है जारों के लिकरत घंकophile में देवातिया कि जैसी समस्य का समधान करने वाला कोई नहीं है तो इसलिए आप लोगों ने वोट वहिसकार का फैसला लिया है जिसका जिम्हेदार नगर निकम प्रशासन होगा यहां पर ना सीवर लाइन है और यह जो गंदा पानी नाली का है वो घरों में घुस रहा है जिससे हम लोगों जीना द अब तमाम नेता लोग हैं गली गली आरों में घूम कर वोट की अपील करेंगे लोगों से वोट मांगने का काम करेंगे लेकिन क्या जब नेता लोग ऐसे सी गलीों से गुजरते हैं तो क्या उनकी नजरे नहीं जाती है या फिर उनको दिखाई नहीं देता है या फिर सिर्फ वोट लेने के लिए वो लोगों को गुमराह करते है फिर उसके बाद 5 साल नजर नहीं आते हैं थोड़ा सामने से दिखाने का प्रयाज करें यह आप देख पा रहे होंगे कि बजाते हुई नालियों और नालियों का जो पानी है नहीं कि सीवर का जो पानी है वो सडकों पर है और इनके द्वारा बताया जा रहा है कि लगबग द धर आ जाए सद॥ार आ जाए इधार आजाये आप और यह हमारे साथ कुछह कि स्थानी लोग आए इंसे जानते हैं क्या नाम कर रहा हुए मेरा ममला नहीं जे कर दो City समझेंगे और उसके पार इंगिनियर्इम्स समय कJeffrey लिए पहले से की एक बार मेंकार्था हुआं मैं सोगी में सण अंहीड है और अखिरकार क्यों लोगों को इस गंदे वातावरन का सामना करना पड़ रहा है वे जा रही है देखते हैं फोन उठाते हैं तो हम तुरन तुम से बात चीप करने का प्रयास करेंगे जेई साहब से और क्या कुछ कहते हैं वो अभी आप सुनेंगा हमारे साथ अधिकारी फोन लगाईए तो फोन तक रिशीव नहीं करते हैं एक बार पुना लगाने का प्रयास करेंगे हलो जी नमस्कार सर आरके निशाद बोल लहूं दर्सक निउट्वर से क्या मेरी बात जेई साहब से हो रही है जैसा कि लोगों ने मुझे बुलाए मौके पर आकर मैंने तो क्या आज इनकी समस्चा का समधान हो जाएगा और जैसाब लोगों ने एक फैसला लिया है और यह लोग सुन रहे हैं आपको इस समस्चा को लेकर लोगों ने वोट वहिसकार का जो है ऐलान किया अरे नहीं बड़ी समस्चा नहीं है अभी देखिएगा जैसीवी से निकल वादे पहले हम जेटिंग मसीन सोच रहे थे लेकिन वह मिल नहीं पाई तुमने का जैसीवी समस्चा दूर हो बहुत खतरना किसी थी हम खुछ जान रहे हैं जी मग्या हुआ था देखने भी मौके पर जे और जाएगा भी दौर सहाइगा थी मिल देखना या होगा कि जैसा कि लोगों ने फैसला तो लिया है कि हम वोट वहिसकार करेंगे तो क्या हकीकत में अब जेई साहब इस समस्चा का निदान करवाएंगे अगर इसके बावजोद इस समस्चा का निदान नहीं होता है तो इसके जिम्मेवार नगर निगम प्रशासान और जेई साहब होंगे जैसे कि जैसे साब ने कहा भी है कि इतना बड़ा फैसला ये लोग लिए हैं तो उससे पहले हम निदान करवा देंगे अब देखना यह आओगा कि होता है या फी नहीं क्या नाम हूँ आपका दुर्गेश कुमार को अब से इस समस्चा का सामना कर रहे हैं आप लोग यह तो ह अब गार में पुरा लैट्निंग कर पूरा मलबा भरा हुआ है अभी साब कर बस तुव अंतार है आपने सुना जेई साब से बात चुछ तो नहीं देख लेते हैं तो ही वोट देंगे नहीं नहीं दूंगा मेरे घर में कंसकर तस बारा बोट है नहीं दूंगा क्योंकि है उसर देखे सामने कितना भाजस्ता है अब क्या depri पानी में से नहीं है और कमल पानी इस ड़या से तो जोटे न दूब दिपक्तétais अब कितना दिक्क्त हुरी है का कि विदद बनी हो रहे हैं जिल बंदर से पनी मकूझा सब चलिए ठीक कुछ आई यह मैं आप लोगों सब्कार और में को दिखाता हू Espa बार डरते हैं कि कही ये काला पानी गहरा ना हो क्योंकि आप देख पा रहे हैं ये पूरी तरह से जो गंदा पाने हैं महाल को पूरी तरह से गंदा कर रखा है और कैसे जीते होंगे यहां के लोग कैसे रहते होंगे यहां के लोग यह आप देखकर तजबीर अंदाजा लगा तारे लोग ऐसे हैं जो यहां से पलाइन कर चुके हैं अपने घरों में ताला लगा कर, कि राये पर कहीं और जा कर रहने लगे हैं, अभी तक इनकी समस्चा का निदान नहीं हुआ है और जैसा कि इन लोगों को दारा बताया जा रहा है कि कई बार इस समस्चा को लेकर हमने संबंदी तदिकारियों को आला अधिकारियों को सूचित किया उसके बावजूद आज तक किसी बीतर है कोई कारवाई ये कोई सुनवाई नहीं हुई है अब देखना या होगा कि जैसा की अभी हमने जैई सहथ से बात की और उन्हें वद्धा भी किया कि आज हर हाल में इस समस्चा का निदान कर दिया जाएगा अब देखना या होगा क्य हकीकत में नगर निगम प्रसासन के दोरा इस समस्चा के निद्यान किया जाएगा या फिर नहीं तो दोस्तों बता दे कि आज हम प्रियाग राज के नैनी छेत्र अंतरगत अम्वेड कर नगर में मौजूद थे जहां पर आपने देखा कि किस तरह से बजबजाती हुई नालि को आम अंतरन दे रहा है और यहां के लोगों ने वोट बहिस्कार का फैसला लिया ही अस्थानी लोगों को दारह बताया गया कि लगबग दो महीने से निरंतर यह समस्चा बनी हुए जिसको लेकर हमने शंबंदित अधिकारियों को कई बार आउगत कर आए उसके बावजू कि आज हराल में इनका काम करवा दिया जाएगा अब देखना यह होगा क्या नगर निगव प्रसासन के द्वारा जैए जाएगा या फिर नहीं तो इस तरह के बहुत सारी खबरें देखने के लिए बने रहे हमारे साथ देखते रहे दर्शक नूटिफॉर मिलते हैं किसी द